यह मेरा फर्स्ट वीडियो हने वाला है तो मेरे चैनल को आगे ले जाने कि उझे आप सब का प्यार और सपोर्ट चाहिए होगा तो आज का वीडियो हमारा बोडी टैन को कैसे रिमूव करें ज्यादा संद के एक्सपोजर के कारण हमारे बोडी पर संटन हो जाता है तो उसको कैसे रिमूव करेंगे वीडियो उसी पर जाया तो फिर थोड़ा स्क्रबिंग करेंग हमारा पोर्स टेक्प होने वाला सतना स्क्रबिंग करेंगीी तो सारा डर्ट जल्दी से रिमूव हो जाए कि स्टेप बड़िए हम एक बॉल में सुगर लेंगे उसमें हम ओई आड करेंगे हम आलिव ऑई भी ले सकते हैं और कोनेट वी ले सकते तो मैंने या पर कोकनेट ओई यूज किया उसके बाद हम इसमें लेमन जूस डालेंगे अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इस एरिया पर भी हमें संटान रिमूट करना वहां पर इससे स्क्रबिंग करेंगे इस तरह से तो हमारा थर्ड स्टेप होने वाला है बोडी पैक तो उसके लिए हमें चाहिए होगा पटाटो पटाटो कर लेके हमको इसका चिलका हटा देना और इसको कदू कस कर लेना तो यहां पर मैंने इसको जूस निकाल लिया है अब हम इसमें कर्ड आड करेंगे इसी तरह से हम इसमें कर्ड आड कर लेंगे और इसके वाद इसको मिक्स कर लेंगे मिक्स हो गया अब इसको लेके हम अपने हैंड पर अपलाई कर लेंगे इसको टू थी मिनट के लिए मसाज करेंगे इसी तरह से और इसके वाद इसको सूखने तक के लिए छोड़ देंगे तो मेरा सूख गया था तो मैंने इसे वाश कर लिया उसके बाद हमा आपको भी मोस्टराइजर अपलाई कर सकते हैं अगर आपको डियाइवाइवाइजर यूज करना है सो देखिए अब डियाइवाइवाइजर बनान के लिए निए पर वन टीस्पून कोकनट ओल लेना है इसके बाद हम इसमें अलावेडा जेल आड़ करेंगे इसके बाद हम इसमें वन टीस्पून ग्लिशरीन आड़ करेंगे उसके लास्ट में हमें इसमें विटामी ही क्याप्सूलाइड करना है अब इसको जिसी तरह से मिक्स कर लेंगे सब देख सकते हैं मिक्स हो गया उसके बाद जहां पर भी हमें यह सारा बोड़ी के अब देख सकते हैं मिक्स हो गया अब इसको अप्लाइक कर लेंगे तो आपको करना है मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो बाइगाइज